हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। देखिए, आज मैं बनाने जा रही हूँ पालक पनीर। तो palak panner बनाने के लिए देखिए, मैंने अढ़ाई सौ ग्राम के करीब पालक लिया है, एकदम हरा हरा पालक लिया है, एकदम ताज़ा ताज़ा पालक। तो इस पालक को अच्छे से मैंने धो लिया है, धो के इसको अच्छे से फ्रेश कर लिया है। तो पहले हम क्या करेंगे ना, इधर पानी गर्म होने के लिए चढ़ा दिए थे। तो पानी देखिए मेरा गर्म हो गया है, तो इसमें हमको ज़्यादा नहीं पकाना है, बस पानी में डाल के और इसको क्या करना है, एक से दो मिनट, क्योंकि ज़्यादा पका देने के बाद क्या होता है ना, वो हरापन इसका ख़त्म हो जाता है, ग्रीन कलर। तो palak panner तो देखिए आज सबका फेवरेट होता है, तो इसीलिए आज palak panner बनाने जा रहे हैं। तो देखिए, और इसमें हम अभी नमक वमक कुछ भी ऐड नहीं कर रहे हैं, है ना। इसको ढक के हम छोड़ दिए हैं एक से दो मिनट, तो एक से दो मिनट हो गया है। तो अब ये ठंडा हो जाता है तो हम इसको क्या करेंगे ना, पीस लेते हैं। तो देखिए ये ठंडा हो गया है। तो पानी के साथ नहीं पीना है, पीसना है, पानी को अच्छे से निचोड़ लेना है और इसको जार में डाल के हम एक पेस्ट बना लेते हैं, है ना। तो और साथ में इसमें हम कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, तो इसका एक लिक्विड फॉर्म बना ले रहे हैं, है ना। तो देखिए इस तरह से सारे पालक को हम जार में डाल दिए हैं। तो देखिए ये हमने एक कटोरी में निकाल लिया है पीस के। तो अब हम इसके लिए देखिए करीब करीब अढ़ाई सौ ग्राम मैंने पनीर लिया है। तो पनीर को देखिए इस तरह से चौड़े चौड़े पीसेस में काट लिए हैं, है ना। आप चाहो तो जो भी पीस काट सकते हो। और साथ में देखिए एक मीडियम साइज़ का प्याज लिए हैं, लंबे लंबे, रफली ऐसे ही चॉप कर लिया है। एक टमाटर और इसमें दो तीन कली लहसुन का और एक हरी मिर्च और अदरक और आठ दस काजू लिया है। और सारे चीज़ों को हम अच्छे से फ्राई करके तब इसका हम पेस्ट बनाएँगे। तो इधर देखिए कढ़ाई में हमने एक चम्मच के करीब तेल डाल दिया था, एक से डेढ़ चम्मच तेल। आप चाहो तो बटर या घी में भी बना सकते हैं, है ना। मैं तो रिफाइंड ऑयल डाली हूँ। तो मैं क्या करूँगी ना, इसमें पनीर को मैं फ्राई कर लेती हूँ। पनीर को क्या करना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस एकदम हल्का सा फ्राई कर लेना है। बहुत लोग तो कच्चा ही पनीर बनाते हैं, तो आपको जैसा पसंद हो। मैं तो इसको फ्राई कर दे रही हूँ तो थोड़ा सा टेस्ट अलग हो जाता है पनीर का। बहुत लोगों को कच्चा पनीर पसंद नहीं होता है, इसलिए वो फ्राई कर लेते हैं। तो मैं भी थोड़ा हल्का सा फ्राई करूँगी, एकदम उलट पलट के फ्राई कर ले रही हूँ। तो देखिए पनीर फ्राई हो गया है मेरा अच्छे से, हल्का फ्राई। तो इसको हम एक प्लेट में निकाल ले रहे हैं। देखिए सारे पनीर को हम प्लेट में निकालिए, थोड़ा तेल बचा हुआ है तो हम उसी तेल में क्या करेंगे ना, जो प्याज, टमाटर और जो भी मसाले हैं वो सब सारे अदरक, लहसुन सबको अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। एक से दो मिनट लगता है। थोड़ा सा फ्राई कर लेने से क्या होता है ना, प्याज, टमाटर का सब्ज़ी का टेस्ट अलग अच्छा हो जाता है। आप चाहो तो इसको कच्चा भी पीस के और फिर भूनो, लेकिन मैं तो ऐसे ही बनाती हूँ पनीर का सब्ज़ी तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसको हल्का सा देखिए मैंने इसको फ्राई कर लिया है है ना। तो अब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसको पीस के पाउडर बना लेंगे। पाउडर नहीं, वो मसाले का लिक्विड घोल सा बना लें। तो देखिए ये मैंने निकाल लिया है तो इसमें थोड़ा सा कढ़ाई में हमने तेल और डाल दिया है है ना। तो साथ में डाल दे रहे हैं थोड़ा सा जीरा जीरा चटक जाएगा। साथ में एक तेज़पात भी डाल दे रहे हैं और इसको अच्छे से चटका लेते हैं। ये देखिए अच्छे से जीरे और तेज़पात जो है वो मेरे अच्छे से चटक चुके हैं। तो मैंने जो मसाला तैयार करके रखा है ना जार में, वो डाल दे रही हूँ। मसाला को एक से दो मिनट करीब मीडियम फ्लेम में, मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको अच्छे से भूनेंगे। जब तक मसाला अच्छे से नहीं भुनाता है ना, तब तक सब्ज़ी का टेस्ट अच्छा नहीं लगता है। तो देखिए मसाला को हम अच्छे से भून लेते हैं। साथ में हम इसमें नमक ऐड कर दे रहे हैं स्वाद अनुसार। साथ में आधा चम्मच मैंने हल्दी इसमें डाल दिया है। फ्लेम को अभी एकदम लो रखे हैं। साथ में देखिए आधा चम्मच करीब मैं मिर्च पाउडर डाल दिए हैं और सभी को मिला के अच्छे से एकदम मसाले को एक से दो मिनट भून लेंगे। देखिए मसाले मेरे अच्छे से भून गए हैं। तो साथ में मैं क्या करी हूँ ना, मेरा थोड़ा सा आधा चम्मच के करीब धनिया पाउडर डाल दी हूँ। धनिया पाउडर डालने से मस बहुत अच्छा टेस्ट आता है। देखिए मसाले मेरे अच्छे से एक से दो मिनट हो गया है तो मसाले अच्छे से भून गए हैं। तो जो मैंने पालक पीस के रखा था वो पालक मैं डाल दे रही हूँ इसमें। तो पालक को भी हम क्या करेंगे ना, एक से दो मिनट भून लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनते हैं क्योंकि पालक तो ऑलरेडी पका ही हुआ है। तो इसलिए हम थोड़ा सा बाउल में पानी था तो वो भी धो के इसमें डाल दे रहे हैं। देखिए मसाले के साथ एकदम अच्छे से हम भून ले रहे हैं इसको।
बहुत अच्छा खुशबू आ रहा है एकदम। और ठंडी के मौसम में palak panner खाने का स्वाद ही कुछ अलग होता है। पराठा के साथ, पूड़ी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं आप। ये खाने में सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगता है और पालक सबका फेवरेट होता है। palak panner देखिए अच्छे से भून गया है। तो अब हम इसमें क्या करेंगे ना, पानी डाल देते हैं। साथ में मैंने ये क्या किया था ना, मैं भूल गई थी, थोड़ा फ्रेश मलाई ले लिया। मलाई से क्या होता है, सब्ज़ी का palak panner का टेस्ट भी एकदम अच्छा हो जाता है। और साथ में क्या होता है ना, इसका कलर भी अच्छा चेंज हो। आपके पास क्रीम हो तो क्रीम भी यूज़ कर सकते हो। मेरे पास तो फिर फ्रेश दूध का मलाई था तो मैंने कटोरी में निकाल के रख लिया था और मलाई डाल के इसको अच्छे से चलाते रहना और कंटिन्यू चला लेते हैं अच्छे से। देखिए सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा चेंज हो गया। मलाई डालने से ही एकदम ग्रीन पर बना आ गया, एकदम सब्ज़ी का कलर जो है वो थोड़ा चेंज हो गया, है ना। तो मलाई डाल के हम एक से दो मिनट इसको चलाते हैं अच्छे से। ये देखिए एक से दो मिनट के करीब हो गया है। तो अब मैंने जो पनीर फ्राई करके रखा था ना, वो डाल दे रहे हैं। अभी मैंने इसमें पानी ऐड नहीं किया है। तो देखिए थोड़ा सा पानी भी मैं इस पर डाल दी थी। तो सब्ज़ी का देखिए आपको ग्रेवी जिस जैसा पसंद हो वैसा डाल रख सकते हैं। तो देखिए कितना अच्छा palak panner बन के रेडी हो गया है। तो I hope आप लोगों को यदि palak panner की रेसिपी अच्छी लगे तो मुझे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और साथ में मैं क्या कर रही हूँ ना, एक चम्मच मैंने घी डाल दिया था, इसमें थोड़ा तड़का लगा दे रही हूँ। मैं लहसुनी पालक बना रही हूँ ढाबा स्टाइल में। तो देखिए इसके लिए मैंने दो सूखी मिर्च लिया और एक चम्मच घी और चार पाँच कली लहसुन का पतला पतला बारीक काट के लिया है। तो तड़का लगा देने से क्या होता है ना कि बहुत ही टेस्ट हो अच्छा हो जाता है लहसुन डालने से। ये देखिए मेरा पक चुका है।
लहसुन और मिर्चा। तो गैस के फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है और इधर भी मैंने गैस को बंद कर दिया था। तो इसमें देखिए तड़का लगा दिए हैं। तो आई होप आप लोगों को ये पालक पनीर की रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। देखिए कितना अच्छा सा सब्ज़ी मेरा बन के रेडी हो गया है। तो आई होप आप लोगों को ये पालक पनीर की सब्ज़ी देखिए कितना अच्छा ग्रेवी है। आप ग्रेवी आप अपने अनुसार रख सकते हैं, कम या ज़्यादा। तो मुझे तो रो, रोटी या पराठा के साथ खाना है तो मैं ऐसा ही थोड़ा सा ठीक और ये थोड़ा ठंडा होता है ना तो थोड़ा गाढ़ा हो जाता है है ना। देखिए कितना अच्छा पालक पनीर रेडी हो गया है। तो फिर मैं मिलती हूँ अगले नई रेसिपी के साथ। आप लोगों को ढेर सारा प्यार।